जो सुनत पढ़ जब फर्ज नमाज पढ़ी हो तो सुनत पढ़ रहे हो तो उससे खतम कैसे करना चाहिए इसा ही मतलब नियत तोड़ के सामील हो जाए फर्ज में सलाम नहीं फेरना है यह बहुत अच्छा सवाल है आपका क्योंकि यह गलतिया मैंने देखा है करते हुई लोगो कि कुछ लोग क्या करते हैं कि जब जाहिर है जब फर्ज नमाज खड़ी हो गई तो अब आपको सुनत नहीं पढ़ना है तो कुछ लोग जैसे मालीजे अभी प नमाज कंपलीट कोई तब आपको सलाम फेरना है वो जगे हो उसकी तो आप वो काम उस जगे पर पहुंचने से पहले कैसे कर सकते हैं तो यहां पर सलाम नहीं फेरना है बस आपको निकल जाना है या जैसे मालीजे कोई नमाज पढ़ रहा है उसका जो है वुद्ध फूड तो आप क्या वो सलाम फेर की निकलेगा सलाम फेरने तक वो पहुंचा ही नहीं है या आप नमाज पर रहे हैं पहली रकात में कोई हादसा हो गया जिससे कि आपको नमाज दोड़नी पड़ी तो क्या आप सलाम फेर के नमाज दोड़ेंगे नहीं सलाम को सलाम की जदे पर अभी आप वहां तक पहुचे ही नहीं है तो आपको ऐसे ही निकल जाना है